अकसर हम देखते हैं जो एक करोड़, लेड़ करोर, दो करोड़ का रासी एचीब करते हैं जो है Grand League, Megagrand League में राइंकेक लाते हैं उनका जो है Captain कुछ अलग होता है जिनका election percentage कम होता है उस परकार के Captain और Vice Captain होते हैं तो दोस्तों आप बिल्कुल जो है एक कलोर दो कलोर का रासी अचीव नहीं कर पाओगे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तो राइंक एक लाने का वादा तो नहीं करूँगा लेकिन मैं जो तरीका आपको बताऊंगा उस तरीका से आप जो है हजार rank तक अंदर जरूर आओगे आपका rank जो है improve जरूर होगा आप जो है अच्छा खासा point जरूर से जरूर लाओगे इस वीडियो को देखने के बाद तो दोस्तो वीडियो को सुरू कर दियो तो वीडियो को last तक जरूर देखना दोस्तो जो लोग mega grand league में rank 1 या फिर rank under 1000 के अंदर लाना चाहते हो तो दोस्तो आज की वीडियो बहुत ही important होने वाली है क्योंकि दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको captain और vice captain का selection करने के लिए ही playing 11 का selection करने का team का selection कैसे करना तो दोस्तो उस वीडियो का link description box में मिल जाएगा अगर आपको team बनाना नहीं आता है players का selection नहीं करता है वो भी percentage की अधार पे तो दोस्तो आप video में description box में जाएं वहाँ पे जाकर आप उस video को देख सकते हैं उस video को देखने के बाद आप जो है dream team यानि की जो लोग एक करवर जीतते हैं दोस्तों कम selection वाले players को अपने team में रखते हैं तो कैसे players का selection करना है उसी video में बताया गया है तो आप description box में जाए और उस video को जरूर से जरूर देखिएगा पहले आप इस video को देख ले इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप captain और vice captain कैसे बना सकते हो बिलकुल आप mega grand league का captain और vice captain इस video में बनाना आपको आज आएगा जो लोग एक team लगाते हैं जो लोग छोटीम लगाते हैं जो लोग 10 team लगाते हैं live मैं आपके सामने जो है वो बताऊंगा तो सभी के लिए important है video तो video last तक जरूर देख कर ही जाना तो दोस् चैनल को subscribe कर देना क्योंकि दोस्तों चैनल को subscribe करने से आपको इसी परकार के earning वाला वीडियो इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको इस चैनल पर देखने के लिए मिलेगा तो दोस्तों आप ये कर दो अब बात करते हैं बिना time based करते हुए video को सुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूँ mega grand league या फिर grand league में captain और vice captain का selection कैसे करोगे पहले मैं demo के तौर पे players का selection जो है कर ले रहा हूँ दोस्तों आप देख सकते हो मैं किसी भी players को यहां से उठा ले रहा हूँ आपको demo के तौर पे समझाने के लिए तो मैंने players को select कर लिया है अब बात आती है दोस्तों कि जो लोग एक team लगाते हैं जो लोग एक team ही लगाते हैं वो समझने की कोशिज किजिएगा वो captain और vice captain कैसे select करेंगे तो दोस्तों आपको यहां से देखने के लिए मिल रहा है selection percentage captain का कि कितना percent लोग ने किनको captain और vice captain किया है तो दोस्तों सबसे ज़्यादा यहां पे captain जो ह बना कर चल रही है सभी लोग ssv jaswal को captain बना कर चल रही है क्योंकि जोस्तों jaswal क्या क्या है last जो दो मैचे हुआ है दोनों मैच में अच्छा खासा यह point देते हुए नजर आ रहे हैं तो दोस्तों तीसरा मैच भी होगा तो आप सोचोगे ssv jaswal को सभी लोग captain कर रहे हैं तो मैं भी captain ही बना कर चलूँगा तो दोस्तों आप mega grand league खेल रहे हो अगर आप mega grand league में रिक्स नहीं लोगे तो आप कभी भी mega grand league में rank नहीं आ सकते तो आपको यहीं नहीं करना है ssv jaswal को जो है वो अगर आप एक team बना रहे हो तो आपको captain नहीं करना है तो captain करना किन को है यह मैं आपको बताऊंगा तो दोस्तों captain उसी players को करना है सबसे पहले तो मैं यह team को पहले for the final save कर दे रहा हूं उसके बाद यहां से आपको captain किन को करना हो नहीं समझाता हूं तो सबसे पहले आपको pitch के बारे में knowledge होना चाहिए आपको pitch के बारे में पता होना चाहिए कि pitch कि के फेवर में फेवर करेगी क्या पिछ बैटिंग को फेवर करेगी या फिर पिछ के ऊपर बालिंग इंपॉर्टन है मतलब कि बालर्स बिकेट ज्यादा गिरते हैं तो सबसे पहले तो आप यहां से उपर आपको देखने के लिए मिल जाता है पिच रिपोर्ट तो इसी पिच को आप यहां से देखोगे तो आपको यहां से देखने के लिए मिलता है पिच जो है बैटिंग को फेवर करेगी और दोस्तों एवरेज श्कोर 180 रन का यानि की जो है विकेट कम गिरेंगे सबसे पहले तो तीन चार बैटर्स एक दो तीन बैटर्स को आप निकाल लो कि किनका रिसेंट फर्म फिलाल अच्छा चल रहा है वो फर्म में बनदा है तो पहला आ जाते हैं से स्वी जैस वाल इस परकार से आप यहां पे किलिक करोगे तो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे इसी परकार से आपको तीन चार प्लेयर्स को देख लेना तो तीन चार प्लेयर्स में से जिनका सेलेक्षन कैप्टन में सबसे कम है जिनका परसेंटेज सबसे कम है कैप्टन में उनको आप कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन कर सकते हो तो दोस्तों किन का कम है तो मैं यहां से कैप्टन देख लेते हैं किन का कम है यहां से देख सकतु है यंशौत का जो है वो सब से कम है तो मैं यंशौत को कैप्टन कर दूँँगा इस टीम बात आती है वाइस कैप्टन का सेलेक्षण करने के लिए तो आप पहला टीम बना रहे हो ना तो वाइस कैप्टन को अब दोस्तों ये बात हो गई पहला टीम का जो एक टीम जो लोग बनाते हैं उनको captain और vice captain सेलेक्ट करने के लिए आ गया है अब दोस्तों जो लोग छाय टीम बनाते हैं उनको मैं बताना चाहूँगा तो उनको मैं यही कहना चाहूंगा प्लेयर्स का सेलेक्षन करने के लिए तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा?- नहीं अगर आपको प्लेयर 11 प्लेयर का सेलेक्षन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ पे जाकर देख लेना लेकिन मैं 6 टीम में आप captain और vice captain कैसे बनाओगे वो मैं भी समझाने की कोशिस करता हूँ तो सबसे पहले तो बिल्कुल आप एक safe player को आप चुन लो कौन सा players जो है बिल्कुल safe है तो safe player SSV जैस वाल हो सकते हैं recent form जिनका अच्छा या फिर आप all rounders में से किसी players को एक safe मान लो मान लेते हैं yum sort को मैं safe मान लिया अब दोस्तों captain की बात आती है कि आप 5 और captain बनाओगे क्योंकि आप एक team तो बना लिए आप 5 team कैसे बनाओगे तो players का selection करने के लिए मैं नहीं बता रहा है इस video में मैं बार बार बोल रहा हूँ आप यह 11 player है आप दूसरा team बना रहे हो तो 2-4 player changes करोगे तीसरा team बना रहे हो एक दो player changes होगा चौथा team में एक दो player changes होगा तो कैसे change करना है आपको उसी वीडियो में बताया गया है जाकर आप देख लेना बाकि आप captain दूसरा team में कैसे करना है तो दोस्तों आप लोगों ने एक team बनाया दूसरा team में आप बैटिंग पीछ है तो बैटर्स के साथ जाओगे आप मौका देगो किसको सुरिकुमार यादब को मौका देगो SSV जैसवाल को मौका दोगे दो टीम होगया तीसरा team असमीत को मौका दोगे ग्रकवार को मौका देगो अस्तोनि स और रोन्डर को भी आप मौका दे सकते हो ऊस्पिनर को पीछ मदद कर रही है आपने देखा तो गलेन मैक्स बैल को भी मौका दे सकते हो इसी परकार से आप captain को rotate कर सकते हो चाहे वो उब भाइस captain आपका यामसौट ही क्योंना हो कोई और प्लेयर क्योंना हो इसान किसन ही क्योंना हो तो किशी को भी आप स्टेबल कर दो आप कैप्टन को रोटेट कर दो आपका टोटल जो है 6 टीम बन चुका है अब दोस्तों जो लोग 10 टीम लगाते हैं थोड़ा सा रिक्स लेना चाहते हैं उनके लिए मैं बताना चाहता हूं तो दोस्तों उनको मैं यह कहना चाहूंगा ति जो है hit and miss type वाले वैटर्स होते हैं जैसे कि मैंने यहां से कौन-कौन से प्लेयर्स को सलेक्ट नहीं किया अपने टीम में अपने टीम में जैसे तिलक वर्मा हो गए मेरे बाई रिंकु सिंग हो गए टीम डैवीड हो गए यह सब hit and miss type वाले बैटर्स हो जाते हैं तो दोस्तों आप चार टीम ऐसा बनाओगे उसमें जो है दो वाईस कैप्टन hit and miss type वाले लोगे जैसे कि यहां से तिलक वर्मा को वाईस कैप्टन कर सकते हो अपना सातमा टीम में और जो है कैप्टन किन को करोगे तो बिल्कुल जनता जिसके साथ जा रही है जिनका recent form बढ़िया है तो कौन है वो वो है SSV जैसवाल तो आप SSV जैसवा होगे आप आठमा टीम में एक और आप जो है रिस्की वाईस कैप्टन को अपने टीम में रखोगे जो की जौस इंगलिस हो सकते हैं टीम डेविड हो सकते हैं कोई भी प्लेयर्स हो सकते हैं वह आप अपने इच्छा नूसर जो आपको लगता हीट एंड मिस टाइप बैटर स्वाल कोई नहीं करकर आप मैक्सवेल अस्टोनिस या फिर सांट किसी को भी आप कर सकते हो तो यह टोटल आपका आठ्स टीम हो चुका है अब नॉमा और दसमा टीम में क्या करना है वाईस कैप्टन को जो है बिल्कुल सेफ करकर दो रिस्की कैप्टन को अपने टीम में र आपको हीट एंड मिस टाइब वाले प्लेयर्स को कैप्टन करना है नॉमा टीम में आप लोगों ने एक हीट एंड मिस टाइब वाले प्लेयर्स को कैप्टन कर दिया अब वाईस कैप्टन और डॉंडर्स में जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट देदे पिच को देखते हुए पिछ के उपर इंपोर्टेंट है ना तो अस्पीनर्स में कौन से दो बैटर्स आ जाते हैं मैक्सवेल तो यह दोनों में से किसी को वाइस कैप्टन कर सकते एक टीम में आप दूसरा जब आप कैप्टन करोगे जैसे कि मैक्सवेल को बना दिये थे तो इस परकार से आप लोगों को जो है सेलेक्ट करना है बाकी अगर आपको जो है प्लेयर्स यानि की प्लेइंग अलेवन का सेलेक्शन कैसे करना है अगर आप चार टीम पास टीम बनाते हो दस टीम बनाते हो तो इस वीडियो में तो मैंने बताया captain को कैसे select करना है और दोस्तों वीडियो के description box में जो link मिलेगा आपको वहाँ पे आपको players को select कैसे करना है वो मैं बताया हूँ तो उस वीडियो को जाकर देख लो आपको team भी बनाना आ जाएगा और mega grand league में captain और vice captain किन को किया जाता है वो भी करना आ जाएगा तो सब कुछ आप सीख जाओगे और दोस्तों मैं यह नहीं बोल रहा कि मैं आप लोगों को जो है rank 1 दिलवा दूँगा मतलब grand league आपको mega grand league में rank 1 ला दूँगा ऐसा नहीं मैं नहीं बोल रहा लेकिन मेरा इस ट्रिक का अगर आप उपयोग करते हो तो दोस्तों आपका rank तो improve होगा ही वो confirm है कि improve होगा अगर आप इस वीडियो को देखे हो तो आप आज से team बनाना start करो और playing 11 को भी select करने वाला वीडियो को देख लो आपको अच्छा खासा rank में improvement मिलेगा दोस्तों तो दोस्तों मिलते हैं अगरे वीडियो में thanks for watching, thank you